हलो फ्रेंज वल्कम तो आज हम यह वीडियो में आपको HDFC बैंक का सेविंग्स करेंगे कोई भी अकाउंट आपको केसे खोला वो दिखाएंगे आपको तो सबसे पहले आपका ओफिशियल साइट है HDFCBank.com इसमें जाना है आपको तो यहां उपर में देखिया what are you looking for तो यहां पर आप सेविंग्स करेंगे अकाउंट्स प्रोडक्त पर आप सेविंग्स करेंट जो भी आपको चाहिए वह एप्लाइ करेंगे तो आपका यहां पर दो ऑप्सेंज हैं existing customer और new customer को अगर आपका HDFC bank account है तो आप यहां पर क्लिक करेंगे और अगर आप new customer है तो यहां पर क् bit एक बार और क्लिक करते हैं तो यह देखें नया पेज में redirect हो गया है तो आपका joint और single एक से ज्यादा होने से आपको joint करना होगा और single operated होने से single nominee में आपको अगर select yes करना है तो yes करेंगे नहीं तो no करेंगे product variable में आप regular savings account आपका बहुत सारा options रहता है तो आपको जो चाहिए वो select कर लीजेगा तो यहां पर नाम तो form will up करेंगे आपका nearest branch select कर लीजेगा कर दो तो आपको फॉर्म विल अप करना है अपना डेट अबर्थ एवरिटिंग डीटियल्स में देना होगा तो अगर आपको इस्टेट्मेंट चाहिए तो आप टिक करेंगे और ने चाहिए तो ऐसे छोड़ देंगे और मॉबाइल में अलर्ट सही है तो ओके कर देंगे अड्रेस आपका पोस्टल अड्रेस अब डालना होगा आपको उपिशन बिसिकली आपको टूटल डीटियल्स देना होगा अकॉंड ओपनिंग के टाइम में तो एटियम चाहिए तो एस करेंगे अगर नहीं चाहिए तो नो करेंगे आपका अप्लोड या डॉकुमेंट्स ऑप्शनल है यहां पर तो आप बिना अप्लोड भी नेक्स्ट टेप में बढ़ सकते हैं इसके वाद्स सब्मिट मादर स्पैडर नेम कुछ छूट गया था तो वह फिलप कर लेता है तो यह देखे आपका थेंक्यू फॉर एप्लाइंग फॉर एप्लिकेशन नमबर इस डैस बिन सब्मिटेट तो आपका यहां पर देखे आर रिप्रेजेंटेटिटिव रिप्रेजेंटेटिव रिप्रेजेंटेटिव कॉल यू सॉटली और लिस्ट अफ डॉकुमेंट्स रिक्वाइड आपको पास्वोड वोटा इडी कार्ड वैलिट पर्मेंट ड्राइव लाइसेंज आधार यह सब है आप इसको पढ़ लीजेगा तो यह सब डॉक्मेंट्स आपको रेडी रखना होगा तो यह आपका जो भी कॉल आएगा और एप्रेजेंटिव आपको कॉल करेगा उसके बाद आ यह वागि वाचिंग वाचिट वीडियो पॉसा राइट प्लीज लाइक अब्सक्राइट लाइट प्रिस लाक्षण दो